नालंदा के हिलसा स्टेशन पर प्लेटफॉर्म पर एक मालगाड़ी खड़ी थी और मालगाड़ी जहां खड़ी थी वहीं से एक बुजुर्ग बोगी के बीच में से ट्रैक पार कर रहे थे। ट्रैक पार करते वक्त मालगाड़ी खुल जाती है और बुजुर्ग को लगता है कि अब हमारा जीवन यहीं पर समाप्त हो जाएगा। लेकिन कहावत है कि जाको राके साइयां मार सके ना कोई। और बुजुर्ग की कहानी हम आपको इसीलिए सुना रहे हैं क्योंकि कई दफा ऐसा होता है कि कोई आदमी रेलवे ट्रैक पर खड़ा होता है, गाड़ी चल पड़ती है और उस वक्त उस आदमी की जान भी चली जाती है। लेकिन उस बुजुर्ग की सूझबूझ ने उनका जान भी बचा लिया और उनको एक खरोच तक नहीं आई। कहानी है रविवार की। रविवार को नालंदा में एक स्टेशन पड़ता है, उसका नाम है हिलसा स्टेशन। और हिलसा स्टेशन के एक प्लेटफॉर्म पर एक मालगाड़ी खड़ी थी। एक बुजुर्ग ट्रैक क्रॉस कर रहे थे, यानी कि पटरी क्रॉस कर रहे थे और दो बोगी के बीच में वो चढ़कर जैसे ही वो क्रॉस कर रहे थे, उनका पैर फिसला, वो ट्रैक पर यानी कि पटरी पर गिर गए और उसी वक्त मालगाड़ी खुल जाती है। ट्रेन हॉर्न मारकर खुलती है और इधर बुजुर्ग पटरी पर पड़े हुए थे। जो लोग देख रहे थे इस घटना को, उनकी सांसें बीच में अटक गई ये सोचकर कि अब क्या होगा और ये बुजुर्ग एकदम से बच पाएंगे भी या नहीं। बुजुर्ग ने आओ देखा ना ताओ, वो एकदम पटरी पर मुर्दे की तरह लेट गए, एक परसेंट भी हिल नहीं रहे थे, अपना माथा नीचे कर लिए, एकदम मुंह ऐसे घुमा लिए और उनके ऊपर से पूरी मालगाड़ी गुजर गई। और जैसे ही जब मालगाड़ी गुजरी तो लोग दौड़कर बुजुर्ग की तरफ जाते हैं और उसी वक्त बुजुर्ग अपना कुर्ता झाड़ते हुए पटरी पर ही खड़े हो जाते हैं। खड़े होकर बुजुर्ग मुस्कुराने लगते हैं और जो लोग दौड़कर इस बात की चिंता में बुजुर्ग के पास जा रहे थे कि इनको क्या हो गया, तो वो भी देखकर एकदम खुश हो गए कि इनको तो कुछ हुआ ही नहीं है, ये एकदम ठीक ठाक है। बुजुर्ग मुस्कुराते हुए एकदम से क्रॉस करते हैं और जब लोग उनसे पूछते हैं कि कैसे आपने ये सोचा कि ट्रेन खुलने के बाद हम इसी में सो जाते हैं, कई लोग तो हड़बड़ा कर उठेगा, उसका जान चला जाएगा। बुजुर्ग कहते हैं कि देखिए, हमको पता था, जीवन का इतना अनुभव तो मेरे पास है कि जब पटरी पर हम गिर गए हैं, उसी पटरी पर ट्रेन खड़ी है और उसी वक्त अगर वो ट्रेन खुल रही है तो मेरे पास वहां पर लेटने के अलावा कोई चारा ही नहीं था। बुजुर्ग बता रहे थे लोगों को कि जब ट्रेन खुल गई तो हम समझ गए कि यहीं पर लेटना पड़ेगा, वरना अगर थोड़ा भी हिलेंगे तो सीधा जान जाएगी और हम इसीलिए वहीं पर पटरी पर लेट गए। जब ट्रेन चली गई तो हम उठकर आराम से खड़े हो गए और सारे लोगों ने जब उनको देखा तो वो भी हतप्रभ रह गए, क्योंकि उनको एक खरोच तक नहीं आई थी, जिसको कहते हैं कि बाल बांका नहीं हुआ था और ऊपर से पूरी की पूरी मालगाड़ी गुजर गई।
बुजुर्ग ने कहा कि देखिए, अगर ऐसा कभी आपके साथ होता है तो आपको भी ये याद रखना है कि आपको कैसे बिहेव करना है। ज्यादा हड़बड़ाइएगा, ज्यादा बुद्धि लगाइएगा, ज्यादा दिमाग लगाइएगा तो हो सकता है कि आपकी जान चली जाए। हो सकता है कि आप हिलने डुलने का प्रयास करें, वहां से भागने का प्रयास करें, निकल जाने का प्रयास करें तो हाथ पैर कट जाएगा या कुछ ऐसा हो जाएगा कि आप पछताएंगे। इसीलिए अगर जीवन में ऐसा कभी होता है, एक तो आपको पटरी को क्रॉस ही नहीं करना है, और अगर कल गलती से आप कर रहे हैं और ऐसा सिचुएशन आ जाए तो आपको इस बात का पूरा ख्याल रखना है कि आप वहीं पर लेट जाएं और आराम से ट्रेन को गुजर जाने दें। ऐसा कई किस्सा हमने आपको सुनाया है। बीते दिनों हमने आपको एक मां की कहानी सुनाई थी, बच्चा पटरी पर गिर गया था, मां ने बच्चों को समेट लिया और पटरी पर ही सो गई। ऊपर से पूरी ट्रेन गुजर गई, ना बच्चे को कुछ हुआ ना मां को कुछ हुआ और दोनों एकदम स्वस्थ थे। मिला जुलाकर ये एक हिम्मत की कहानी है। सो हो सकता है कई लोग वहां होपलेस हो जाएंगे, उनका दिमाग काम नहीं करेगा, लेकिन जो वो बुजुर्ग थे उनका दिमाग भली भांति काम किया और भाई साहब बचकर वहां से निकल गए। आप क्या सोचते हैं इस कहानी पर, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।